नमस्कार दोस्तों, tricky guru amitgupta के यूट्यूब चैनल में आज आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं भारतीय इतिहास का भाग दो, जिसमें हम आज हड़प्पा सभ्यता के बारे में कुछ अत्यंत महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्नों का जिक्र करेंगे, जो कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग और अन्य लोक सेवा आयोगों की परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं। तो ये प्रश्न आपके लिए बेहद खास हो जाते हैं खंड शिक्षा अधिकारी के परीक्षा के लिए, जो कि 22 मार्च को संभावित है। तो आइए देखते हैं पहला प्रश्न, हड़प्पा में मिट्टी के बर्तनों पर सामान्यतः किस रंग का उपयोग हुआ है? तो यहां पर विकल्प ए में लिखा है लाल, बी नीला हरा, सी पांडु, डी नीला। तो यहां पर हमारा आंसर हो जाता है ए लाल। हड़प्पाकालीन बर्तनों में ऊपर लाल और नीचे काले रंग की काले रंग की आकृति बनाई जाती थी, यानी बर्तनों पर नीचे काला और ऊपर लाल रंग की आकृति बनाई जाती थी। अगला प्रश्न है, भारत में चांदी की उपलब्धता के प्राचीनतम साक्ष्य मिलते हैं। विकल्प ए हड़प्पा संस्कृति में, बी पश्चिम भारत की ताम्रपाषाणिक संस्कृति में, सी वैदिक संहिताओं में, डी चांदी के आहत सिक्कों में। तो इसमें हमारा आंसर हो जाता है ए हड़प्पा संस्कृति में, जिसे कांस्यकालीन संस्कृति भी कहते हैं। इसमें चांदी की उपलब्धता, यानी चांदी के साथ साथ चांदी, सोना, लेकिन ये लोग लोहे के प्रयोग से अपरिचित थे। अगला प्रश्न, विशाल स्नानागार के पुरातत्व स्थल किस पुरातत्व स्थल से पाया जाता है? विशाल स्नानागार कह लीजिए या महान स्नानागार कह लीजिए, ये किस स्थल से खुदाई से प्राप्त होता है? विकल्प A Ropar, B Harappa, C Mohenjodaro और डी कालीबंगा। और सही जवाब है सी मोहनजोदड़ो। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सैकड़ों जगह विभिन्न परीक्षाओं में ये पूछा जा चुका है प्रश्न। अगला प्रश्न है, सिंधु सभ्यता के बारे में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है, यानी कि कौन सा कथन गलत है? सही पूछा जा रहा है या गलत, इस बात पर खास ध्यान दिया करिए। तो यहां पर गलत पूछा जा रहा है कि कौन सा कथन गलत है। विकल्प ए, नगरों में नालियों की सुदृढ़ व्यवस्था थी, तो ये तो सही है। बी, व्यापार और वाणिज्य उन्नत दशा में था, ये भी सही है। सी, मातृ देवी की उपासना की जाती थी, ये भी सही है। लोग लोहे से परिचित थे, तो यही बात गलत है, क्योंकि सिंधु घाटी के लोग लोहे से परिचित नहीं थे और संभवतः इसी कारण से वो आर्यों से, वैदिक आर्यों से पराजित हुए, क्योंकि वैदिक आर्य लोहे से परिचित थे और लोहे के हथियार बनाना जानते थे। तो देखते हैं अगला प्रश्न, हड़प्पा किस नदी के किनारे अवस्थित है? तो हड़प्पा विकल्प A Beas, B Sutlej, C Ravi, D Ghaggar. और सही जवाब है सी रावी, यानी हड़प्पा रावी नदी के किनारे स्थित है। दोस्तों इस इन सभी प्रश्नों का pdf में pdf भी मैं लिंक में प्रोवाइड करने की कोशिश करूंगा, आप वहां से इसे देख सकते हैं। और मैं अपने telegram भी टेली, telegram पर जो चैनल है उस पर भी सारे जितने मैं pdf है उस पर डाउनलोड करने की कोशिश करता हूं, आप वहां से भी इसको अपलोड कर सकते हैं।
देखिए अगला प्रश्न, सिंधु घाटी सभ्यता मानी जाती है, तो इसमें कूट बताना है। विकल्प कूट एक में लिखा है अपने नगर नियोजन के लिए, दो मोहनजोदड़ा मोहनजोदड़ो और हड़प्पा के लिए, तीन अपने कृषि संबंधी कार्यों के लिए, और चार में लिखा है अपने उद्योगों के लिए। तो इसमें हमारा सही जवाब है डी उपयुक्त सभी, यानी सिंधु घाटी की जो सभ्यता है नगर नियोजन तो इसका बहुत खास था ही, मोहनजोदड़ो हड़प्पा इसके बहुत ही चर्चित जगह है। अपने कृषि संबंधी कार्यों के लिए जाने जाने जाते हैं सिंधु घाटी के लोग, जहां पर गेहूं और जौ प्रमुखता से उगाए जाते थे। गेहूं आप याद रखिएगा, गेहूं और जौ, और ये उद्योग में भी आगे थे। इनका बंदरगाह था लोथल। अब यहां पर कूट मिलाना है, एक तरफ हड़प्पन संस्कृति की बस्ती और दूसरी तरफ है नदी, यानी कि कौन सी कौन सा स्थल किस नदी के तट पे स्थित था, क्योंकि प्राचीन कालीन जो सभ्यताएं थी वो खासतौर से नदियों के आसपास ही विकसित होती थी। तो हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है? तो तीन, यानी कि रावी। कालीबंगा, तो कालीबंगा दो, यानी कि घग्गर नदी। लोथल एक, यानी भोगवा नदी। रोपड़ सतलज नदी, यानी कि चार। तो हमारा कूट बन गया तीन दो एक चार, तीन दो एक चार विकल्प ए में, तो हमारा सही आंसर हो गया ए। सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थान भारत में स्थित है? तो सिंधु सभ्यता के ज्यादातर स्थल पाकिस्तान में चले गए हैं, तो इसमें भारत में कौन सा स्थित है? तो इसमें हमारा आंसर हो जाता है सी लोथल, जो कि गुजरात में स्थित है। वर्ड ऑफ हड़प्पीय नगर, जिसका प्रतिनिधित्व लोथल का पुरातत्व स्थल करता है, किस नदी पर स्थित है? यानी यहां पर सीधे सीधे पूछा जा रहा है कि लोथल किस नदी के किनारे स्थित है। तो लोथल स्थित है विकल्प A Narmada, B Mahi, C Bhogwa, D Bhima. सही जवाब है सी भोगवा। तो याद रखिएगा ट्रिक है, लोथल मतलब लोटना, बच्चे जमीन पर लोट जाते हैं किस लिए? भोग प्राप्त करने के लिए। भोग मतलब कुछ खाने के लिए, भोग प्राप्त करने के लिए, सेवन करने के लिए। दधेरी एक परवर्ती हड़प्पीय पुरास्थल है, जम्मू का, बी पंजाब का, सी हरियाणा का, डी उत्तर प्रदेश का। तो दधेरी एक परवर्ती हड़प्पीय पुरास्थल है कहाँ का? तो आंसर है डी उत्तर प्रदेश का। तो उत्तर प्रदेश की परीक्षा है खंड शिक्षा अधिकारी, इसलिए उत्तर प्रदेश विशेष वाले में भी ये आपका काम करेगा, इस पर विशेष ध्यान रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक हड़प्पा का बंदरगाह है? तो हड़प्पा कालीन बंदरगाह या गोदीवाड़ा भी कहा जाता है, वो है विकल्प A Sikandariya, B Lothal, C Mahasthangarh, D है नागपट्टनम। तो सही जवाब है बी लोथल, जो कि गुजरात में स्थित है। रंगपुर, जहां हड़प्पा की समकालीन सभ्यता है, कहां पर है? तो पंजाब में, पूर्वी उत्तर प्रदेश में, सौराष्ट्र में, राजस्थान में। तो रंगपुर कहां पर है? तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा सी सौराष्ट्र में।
निम्न में से किस हड़प्पी स्थल, हड़प्पाकालीन स्थल से हल का टेराकोटा प्राप्त हुआ है? हल की आकृति कहाँ से प्राप्त हुई है? हल का खिलौना कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो याद रखिएगा, हल वन में चलाया जाता है, वन को उपजाऊ बनाने के लिए, तो हल प्राप्त हुआ है बनावली से। आंसर हो गया बी। सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा स्थान अब पाकिस्तान में है? तो ज्यादातर हिस्से अब पाकिस्तान में ही चले गए, लेकिन फिर भी काफी हद तक कई हिस्से भारत में भी मौजूद है। तो कौन सा स्थल इसमें अब पाकिस्तान में है? तो सबसे चर्चित है इसमें हड़प्पा। हड़प्पा अब पाकिस्तान में है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित निम्नलिखित में से कौन हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के उत्खनन से संबंधित नहीं थे? तो इसमें हमारा आंसर हो जाता है डी। डी पुरातत्व से संबंधित नहीं थे, हड़प्पा मोहनजोदड़ो की खुदाई से संबंधित नहीं थे। अगला प्रश्न, सिंधु सभ्यता की विकसित अवस्था में निम्नलिखित में से किस स्थल से घरों में कुएं के अवशेष मिले? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। घरों में कुएं, यानी कि लोगों के घरों में कुएं होते थे, तो कहां पर? तो मोहनजोदड़ो से। तो याद रखिएगा, मोहन के घर में ही कुआं है, बाहर जाने की जरूरत नहीं। मोहन, मोहनजोदड़ो। हड़प्पा का उत्खनन करने वाला प्रथम पुरातत्वविद जो इसके महत्व को नहीं समझ पाया, तो वो थे विकल्प ए, ए कनिंघम। अगला प्रश्न, मोहनजोदड़ो निम्नलिखित में से कहां पर स्थित है? विकल्प ए भारत के गुजरात राज्य में, बी भारत के पंजाब राज्य में, सी पाकिस्तान के सिंध प्रांत में, डी अफगानिस्तान में। तो मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है? तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा सी, पाकिस्तान के सिंध प्रांत में। अगला प्रश्न है, कौन सुमेलित नहीं है, यानी कि कौन सा गलत है? तो हड़प्पा की खोज दयाराम साहनी ने किया था, लोथल एस आर राव ने किया था, या सुरकोटदा जेपी जोशी ने किया था, या धौली धौलावीरा बी के थापर ने किया था। तो कौन सा जोड़ा गलत है? तो जोड़ा डी गलत है, यानी यहां पर आपको इन तीनों को याद रख लेना चाहिए। हड़प्पा का दयाराम साहनी सब लोग जानते ही हैं, लोथल का एस आर राव, सुरकोटदा का जेपी जोशी। अगला प्रश्न है कि एक उन्नत जल प्रबंधन व्यवस्था का साक्ष्य प्राप्त हुआ है, यानी कि उन्नत जल प्रबंधन का साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुआ है? विकल्प ए आलमगीरपुर, जो कि उत्तर प्रदेश मेरठ में है, धौलावीरा से, सी कालीबंगा से, डी लोथल से। तो सही जवाब है धौलावीरा से। याद करने का ट्रिक है, जो ही आएगा जल प्रबंधन, तो जल से हम लोग क्या करते हैं, धौला। ज्यादातर हम लोग दो ही अक्षरों से कोड बनाते हैं, धौला यानी कि घर को या अपने कमरे को जल से धो लेना चाहिए, धौला। कौन सा हड़प्पीय नगर तीन भागों में विभक्त था? ज्यादातर हड़प्पीय नगर दो भागों में विभक्त थे, लेकिन यहाँ पर तीन भागों में विभक्त है। कौन सा वो नगर है? तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा सी, धौलावीरा। हड़प्पन स्थल सनौली के अभी हाल ही में उत्खननों से प्राप्त हुए हैं। क्या प्राप्त हुआ है सनौली से? तो सनौली से प्राप्त हुआ है मानव समाधान, विकल्प ए हमारा आंसर हो जाता है।
धौलावीरा जिस राज्य में स्थित है वह स्थित है कहां पर? एक विकल्प A Gujarat, B Haryana, C Punjab, D Rajasthan. तो सही जवाब है ए गुजरात। धौलावीरा गुजरात में स्थित है। वस्त्रों के लिए कपास की खेती का आरंभ सबसे पहले किया गया कहां पर? मिस्र में, यानी सीधे सीधे याद रखना है कपास, वस्त्र के लिए कपास का उपयोग मिस्र में, बी मेसोपोटामिया में, सी मध्य अमेरिका में, डी भारत में। तो ऐसा हुआ है सबसे पहले कहां पर? तो डी भारत में। अगला प्रश्न है, हड़प्पन संस्कृति के संदर्भ में शैलकृत स्थापत्य के प्रमाण कहां से मिले हैं? विकल्प A Kalibangan, B Dholavira, C Kot Diji और डी है आमरी। और सही जवाब है बी धौलावीरा, जहां पर उन्नत जल प्रबंधन भी देखने को मिलता है। लेखन कला की उचित प्रणाली विकसित करने वाली सर्वप्राचीन सभ्यता कौन सी थी? जो ही आए लेखन, विकल्प ए में लिखा है सिंधु, बी में मिस्र, सी में सुमेरिया, डी में चीन। तो लेखन को हम लोग सुलेख भी कहते हैं, सुलेख लिखना यानी सुंदर लेख, सुलेख लिखना यानी सुंदर लेख लिखना, सुलेख। तो सुमेरिया कुछ कुछ ऐसा ही देखने में सुनने में लग रहा है, सुमेरियन सुलेख, लेखन कला सुमेरियन, आंसर हो जाएगा सी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी सभ्यता नील, नील नदी के तट पर पनपी? विकल्प ए रोमन सभ्यता, बी सिंधु घाटी की सभ्यता, सी यूनानी सभ्यता, डी मिस्र की सभ्यता। सभी लोग जानते होंगे नील, नील नदी, नील नदी को देन कहा जाता है कहाँ की? मिस्र की। तो इसमें हमारा आंसर हो गया डी मिस्र की सभ्यता। निम्नलिखित में से किस पशु का अंकन हड़प्पा संस्कृति की मोहरों पर नहीं मिलता? तो विकल्प ए है बैल, बी हाथी, सी घोड़ा, डी भेड़। तो हड़प्पन संस्कृति में मोहरों से प्राप्त नहीं होता घोड़े की आकृति। वैसे तो घोड़े के साक्ष्य कहीं कहीं देखने को मिलते हैं, लेकिन मोहरों पर घोड़े की आकृति नहीं मिलती। किस पशु के अवशेष सिंधु घाटी की सभ्यता से प्राप्त नहीं होते? तो वैसे तो कहा जाए तो गाय के भी कहीं हमें साक्ष्य देखने को स्पष्ट नहीं मिलते, घोड़े के भी नहीं मिलते, लेकिन कहीं कहीं ये प्राप्त हुए हैं। लेकिन शेर का डायरेक्ट हम कह सकते हैं, शेर के जो साक्ष्य हैं, बाघ के साक्ष्य मिले सिंधु घाटी की सभ्यता से, लेकिन शेर के साक्ष्य नहीं मिले हैं। तो हमारा आंसर हो जाएगा ए शेर, यानी घोड़े के चित्र नहीं मिले, गाय के चित्र नहीं मिले हैं, लेकिन घोड़े और गाय दोनों से ही हम परिचित थे सिंधु घाटी की सभ्यता के लोग, लेकिन शेर से परिचित होने के साक्ष्य नहीं मिले हैं।
मृण पट्टिका पर उत्कीर्ण सिंह युक्त देवता की कृति प्राप्त हुई है। तो सिंह युक्त देवता वाला बात जो ही आएगा, तो सिंह युक्त देवता कहाँ विराजमान है? तो याद रखिएगा काली जी के मंदिर में। आंसर हो गया बी, कालीबंगा। कालीबंगा कहाँ है? तो राजस्थान में। निम्न स्थानों पर किस एक स्थान पर सिंधु घाटी सभ्यता से संबंध विख्यात वृषभ मुद्रा, वृषभ मुद्रा, सिंह वाली मुद्रा नहीं, वृषभ मुद्रा प्राप्त हुई है। तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ए, अरे डी, मोहनजोदड़ो से, यानी वृषभ मुद्रा मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई है। अगला प्रश्न है, हड़प्पा कालीन स्थलों में अभी तक किस धातु की प्राप्ति नहीं हुई है? तो किस धातु की प्राप्ति नहीं, अभी प्रश्न आया था, लोहे की प्राप्ति नहीं हुई है, यानी सिंधु घाटी के लोग या हड़प्पा कालीन लोग लोहे से परिचित नहीं थे, स्वर्ण से, तांबा से, चांदी से परिचित थे। निम्न में से कौन सा स्थल घग्गर और उसकी सहायक नदियों की घाटी में स्थित है? तो ये विकल्प में है Alamgirpur, B Lothal, C Mohenjodaro, D Banawali. तो घग्गर और उसकी सहायक नदियों की घाटी में स्थित कौन है? तो बनावली, जो कि हरियाणा में स्थित है। आंसर हो गया डी। हाथी दांत का पैमाना हड़प्पीय संदर्भ में मिला है। विकल्प A Kalibangan, B Lothal, C Dholavira, D Banawali. और सही जवाब है इसमें लोथल, जो कि एक बंदरगाह था, गोदीवाड़ा था, और यहीं पर हाथी दांत हमें का पैमाना मिला है। अब ये कथन कारण का प्रश्न है, इसमें पूछा जा रहा है, कथन में कहा जा रहा है मोहनजोदड़ो तथा हड़प्पा नगर अब विलुप्त हो गए। तो सही बात है, मोहनजोदड़ो हड़प्पा नगर विलुप्त हो गए हैं और इसका कारण बताया जा रहा है वह खुदाई के दौरान प्रकट हुए। तो ये भी सही बात है, बहुत समय तक हम लोग जानते ही नहीं थे कि वैदिक काल से पहले भी कोई सभ्यता थी। बाद में खुदाई के बाद हमें पता चला कि मोहनजोदड़ो या हड़प्पा नामक कोई सभ्यता भी है। तो बातें दोनों सही है, लेकिन इस कथन के लिए ये कारण सही नहीं है। यानी कह सकते हैं कि वह खुदाई के दौरान प्रकट हुई, इसी कारण से मोहनजोदड़ो तथा हड़प्पा नगर अब विलुप्त नहीं हुए। यानी कि इस कथन का ये कारण सही नहीं है, लेकिन दोनों अपने अपने जगह पे सही है, इसलिए हमारा कौन सा जवाब सही हो जाएगा? ए और आर दोनों सही है, किंतु आर सही स्पष्टीकरण नहीं है ए का। आंसर हो जाएगा बी। सर्वप्रथम मानव ने निम्न धातु का उपयोग किया, यानी मानव ने सबसे पहले किस धातु का उपयोग किया? बहुत ही इंपॉर्टेंट और चर्चित प्रश्न है, सबको पता होगा। विकल्प ए सोना, बी चांदी, सी तांबा, डी लोहा। और सही जवाब है सी तांबा। याद रखिएगा, याद करने के लिए ट्रिक है कि तावे पर ही मनुष्य ने रोटी बनाना शुरू किया, तो सबसे पहले तावा से आदमी व्यक्ति परिचित हुए, तावा से।
मानव समाज विलक्षण है क्योंकि वह मुख्यतः मुख्यतया आश्रित होता है ए संस्कृति पर, बी अर्थव्यवस्था पर, सी धर्म पर, डी विज्ञान पर। तो इसमें सही जवाब है ए संस्कृति पर, क्योंकि संस्कृति ही मानव को जानवरों से अलग करती है, क्योंकि जानवरों की कोई संस्कृति नहीं होती। अगला प्रश्न है, स्थापित सिंधु घाटी सभ्यता जिन नदियों के तट पर बसी बसी थी वे हैं। तो सिंधु घाटी की सभ्यता किन नदियों के तट पर बसी थी? तो ए सिंधु नदी, बी चेनाब नदी, ती, तीन झेलम नदी, गंगा नदी के तट पर नहीं पनपी थी, इसलिए एक दो तीन हमारा आंसर हो जाता है। आंसर हो गया बी। सिंधु घाटी के लोग विश्वास करते थे आत्मा और ब्रह्मा में, बी कर्मकांड में, सी यज्ञ प्रणाली में, डी मातृशक्ति में। तो यही सही जवाब है मातृशक्ति, यानी कि मातृदेवी की सबसे ज्यादा उपासना की जाती थी। सिंधु घाटी के लोग सबसे अधिक उपासना किसकी करते थे? तो मातृदेवी की। कैसे पता चला? क्योंकि सबसे ज्यादा महिलाओं की मूर्तियां यहाँ से प्राप्त हुई हैं। सिंधी घाटी के लोग पूजा करते थे, तो यहाँ विकल्प में मातृदेवी नहीं लिखा है, लेकिन अगर पूछा जाए कि सिंधु घाटी के लोग सबसे अधिक किसकी पूजा करते थे तो मातृदेवी की, लेकिन उसके साथ साथ अन्य पूजा भी होती थी। जैसे विकल्प ए में लिखा है पशुपति, बी इंद्र वरुण, सी ब्रह्मा, डी विष्णु। लेकिन ये सभी जो है वे वैदिक कालीन देवता हैं, इसलिए हम ए को टिक करेंगे। पशुपति की पूजा की सबसे प्राचीनतम साथ सिंधु घाटी की सभ्यता से ही मिले हैं। भारत का सबसे बड़ा हड़प्पन पुरा स्थल कौन है? तो ये इंपॉर्टेंट प्रश्न भारत के संदर्भ में पूछा जा रहा है, भारत का यानी जो भारत में है, तो वो है राखी गढ़ी हरियाणा वाला सबसे बड़ा, और दूसरे नंबर पर कोई होगा, लेकिन सबसे पहले नंबर पर है राखी गढ़ी और धोलावीरा दूसरे नंबर पे आएगा। मोहनजोदड़ो एवं हड़प्पा की पुरातात्विक खुदाई के प्रभारी कौन थे? विकल्प A Lord Macaulay, B sir John Marshall, C Clive, D colonel Tod. और सही जवाब है बी सार सर जॉन मार्शल। भारत में हड़प्पा एक बृहद स्थल है, वही प्रश्न है, विकल्प ए राखीगढ़ी, तो यही सही जवाब है, राखीगढ़ी सबसे बृहद स्थल है, सबसे बड़ा स्थल है, और दूसरे नंबर पर धोलावीरा होगा। सिंधु घाटी सभ्यता को खोज निकालने में जिन दो भारतीयों का नाम जुड़ा है वे हैं विकल्प ए राखल दास बनर्जी तथा दयाराम साहनी, तो यही सही जवाब है विकल्प ए। निम्नलिखित में से कौन सा सिंधु घाटी की सभ्यता से संबंधित स्थल नहीं है? विकल्प A Kalibangan, B Ropar, C Pataliputra, D Lothal. तो पाटलिपुत्र सिंधु घाटी की सभ्यता से नहीं संबंधित है, ये मौर्यों से संबंधित है। हड़प्पा संस्कृति के स्थल और उनकी स्थिति से संबंधित निम्नलिखित युगों में से कौन सा सुमेलित नहीं है? आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश में था ही, मेरठ में। बनावली हरियाणा में है ही, दायमाबाद महाराष्ट्र में ही है, राखीगढ़ी राजस्थान में नहीं है, बल्कि राखीगढ़ी हरियाणा में ही है, इसलिए हमारा डी आंसर सही हो जाता है। इसमें कूट मिलाना है।
तो मांडा कहाँ पर है? तो जम्मू कश्मीर में है, यानी कि तीन। दायमाबाद कहाँ पर है? तो महाराष्ट्र में है, यानी कि चार। कालीबंगा कहाँ है? तो राजस्थान में है, यानी कि एक। राखीगढ़ी कहाँ है? तो हरियाणा में है, यानी कि दो। तो क्रमशः क्या हो गया? तीन चार एक दो, तीन चार एक दो, तीन चार एक दो किसमें? तो विकल्प सी हमारा आंसर हो जाता है। निम्न में से सिंधु सभ्यता से संबंधित कौन से केंद्र उत्तर प्रदेश में स्थित है? उत्तर प्रदेश विशेषांक का प्रश्न है, आपको ध्यान रखना चाहिए। तो इसमें एक काली, इसमें एक में लिखा है कालीबंगा, ये उत्तर प्रदेश में नहीं है, राजस्थान में है। दूसरे में लिखा है लोथल, जो कि ये भी उत्तर प्रदेश में नहीं है, गुजरात में है। आलमगीरपुर और हुलास, ये जो दोनों है उत्तर प्रदेश में है। आलमगीरपुर मेरठ में है, हुलास सहारनपुर में है। तो इसमें हमारा सही जवाब हो जाएगा दो, तीन और चार, यानी कि विकल्प डी हमारा सही जवाब हो जाएगा। चन्हुदड़ो के उत्खनन का निर्देशन किया था ए जे एच मैक ने, सर जॉन मार्शल ने, आई ई एम व्हीलर ने, सर ओरल स्टीन ने। तो ये सोचिएगा ट्रिक कि चन्हुदड़ो मतलब चूहा, एक चूहे ने किसको काट दिया? माइक को, यानी कि माइक को किसने काट दिया? चूहे ने। सही जवाब है ए। निम्नांकित में किसका सुमेल नहीं है? आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश सही है, लोथल गुजरात सही है, कालीबंगा राजस्थान में था इसलिए यही सही नहीं है, रोपड़ पंजाब में था ही। तो इसमें हमारा सही जवाब हो गया सी। फिर कोट मिलाना है। लोथल, लोथल में क्या था? तो गोदीवाड़ा था, यानी कि बंदरगाह था, यानी कि दो। कालीबंगा में क्या था? तो कालीबंगा यानी काली जी का मंदिर कहाँ बना था? जूते हुए खेत में, यानी कि एक। ये ट्रिक मैं बता रहा हूँ सिर्फ याद करने के लिए। धौलावीरा, तो धौलावीरा के लिए क्या है? हड़प्पन लिपि के बड़े आकार के दस चिन्हों वाला शिलालेख। अब बनावली में पकी मिट्टी का हल याद रखिएगा, हल जो ही आएगा तो हल कहाँ चला था? तो वन में, यानी कि यहाँ पे हो जाएगा तीन और यहाँ पे हो जाएगा चार, यानी एक दो चार तीन, एक दो चार तीन, यानी विकल्प सी हमारा आंसर, विकल्प बी हमारा आंसर हो जाएगा दो एक चार तीन। ये दो है, एक है, चार है, तीन है। अगला प्रश्न देखिए, एक जूते हुए खेत की खोज की गई थी। तो मैंने अभी ट्रिक बताया था, जूते हुए खेत में किसका मंदिर है? तो जूते हुए खेत में काली जी का मंदिर, यानी विकल्प बी हमारा आंसर हो जाएगा काली बंगा में, राजस्थान में। निम्नलिखित पशुओं में से किस एक का हड़प्पन संस्कृति में पाई मुहरों और टेराकोटा कलाकृतियों में निरूपण नहीं हुआ है? बाघ का हुआ है, हाथी का हुआ है, गंडा का हुआ है, गाय का नहीं हुआ है। सिंधु घाटी के लोग गाय से परिचित नहीं थे, बल्कि वो परिचित किससे? गाय से, और गाय से, शेर से और घोड़े से परिचित नहीं थे, गाय से सबसे अच्छे परिचित थे वैदिक काल के लोग। आंसर हो जाएगा ए। फिर से कुट मिलाना है।
हड़प्पा तो एक ही है, आर समाधान आर सैंतीस एक, लोथल में फिर से गोदीवाड़ा यानी बंदरगाह दो, कालीबंगा में काली जी का मंदिर कहाँ पे, जुता हुआ खेत यानी कि चार, और मोहनजोदड़ो में कांसे की नर्तकी मिली है यानी तीन, यानी एक दो चार तीन, एक दो चार तीन, यानी विकल्प हो गया डी। मूर्ति पूजा का आरंभ कब से माना जाता है? विकल्प ए पूर्व आर्य, बी उत्तर वैदिक काल, सी मौर्य काल, डी कुषाण काल। तो इसमें सही जवाब है पूर्व आर्य। पूर्व आर्य का मतलब यहाँ पर हो जाता है यानी आर्यों से पहले, तो आर्यों से पहले यानी कि हड़प्पा सभ्यता, तो हड़प्पा सभ्यता कहिए या सिंधु घाटी की सभ्यता कहिए, यानी आंसर हो जाएगा ये। सिंधु घाटी की सभ्यता को आर्यों से पूर्व रखे जाने का महत्वपूर्ण कारक क्या है? यानी सिंधु घाटी की सभ्यता सबसे पहले थी, उसके बाद आर्यों की सभ्यता आई, तो इसका प्रमुख आधार क्या माना गया है? तो याद रखिएगा, आपको नगर नियोजन को टिक नहीं करना है, लिपि तो है लेकिन अभी तक कोई पढ़ी नहीं जा सकी है। यहाँ पर मुख्य आधार है मृदभांड, यानी कि बर्तन, याद रखिएगा बर्तन है एक सबसे बड़ा कारण जिसके आधार पर सिंधु घाटी की सभ्यता सबसे पहले और उसके बाद आर्यों की सभ्यता को रखी गई है, क्योंकि हर काल के मृदभांड अलग अलग रंगों के होते थे। जैसे सिंधु घाटी के जो बर्तन थे वो लाल काले थे, वैदिक काल वैदिक कालीन आर्यों के बर्तन चित्रित धूसर थे, तो मृदभांड आंसर याद रखेंगे आप। सिंधु घाटी की सभ्यता गैर आर्य थी, यानी आर्य नहीं थी। इसका सबसे बड़ा कारण क्या है, क्या पहचानने का तरीका है? तो वह नगरीय सभ्यता थी, सही बात है। उसकी अपनी लिपि थी, तो लिपि तो खैर थी ही। उसकी खेतिहर अर्थव्यवस्था थी, ये भी सही है। उसका विस्तार नर्म, नर्मदा तक था। तो सबसे इसमें महत्वपूर्ण कारण जो है वो है वह नगरीय सभ्यता थी। सिंधु घाटी की सभ्यता गैर आर्य थी क्योंकि वह नगरीय सभ्यता थी, जबकि आर्यों की सभ्यता वो जो थी वो ग्रामीण सभ्यता थी। तो सही जवाब है ए। सिंधु घाटी संस्कृति वैदिक सभ्यता से भिन्न थी क्योंकि इनके पास विकसित शहरी सुविधाएं थी। तो थी सिंधु घाटी के पास शहरी सुविधाएं, क्योंकि वैदिक कालीन सभ्यताएं तो ग्रामीण थी। विकल्प बी, इनके पास चित्रलेखी लिपि थी, तो सही बात है, भले ही इन्हें आज तक पढ़ा नहीं जा सका है। इसके पास लोहे और रक्षा शस्त्रों के ज्ञान का अभाव था, सही बात है, लोहे से ये लोग अपरिचित थे, परिचित नहीं थे, ये भी सही है, यानी कि उपरोक्त सही है, सभी सही है। सिंधु सभ्यता संबंधित है प्राग ऐतिहासिक युग से, बी आदि ऐतिहासिक युग से, सी ऐतिहासिक युग से, डी उत्तर ऐतिहासिक युग से। तो यहाँ पर जान लेना जरूरी है कि एक है प्राग प्रागैतिहासिक काल, और उसके बाद है आध ऐतिहासिक काल, या कह सकते हैं सीधे सीधे प्राग ऐतिहासिक काल, उसके बाद आद्य ऐतिहासिक काल, उसके बाद ऐतिहासिक काल। तो प्राग ऐतिहासिक काल में वह इतिहास होता है जिसका कोई लिखित साक्ष्य हमें नहीं मिलता है, यानी कोई लिखित साक्ष्य इनका हमारे पास न हो, तो ऐसे इतिहास को हम प्राग इतिहास कहते हैं, जैसे पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, नव पाषाण काल। और आदि इतिहास काल यानी कि जिसका हमें लिखित साक्ष्य तो प्राप्त है लेकिन आज तक हम उसे पढ़ भले ही ना पाए हो, ऐसे इतिहास को हम आदि इतिहास में रखते हैं, जैसा कि सिंधु घाटी की सभ्यता में था, जिसे हम कांस्यकालीन सभ्यता भी कहते हैं। और ऐतिहासिक काल जहाँ से हमें लिखित साक्ष्य मिलने लगे और जिसे हम पढ़ भी सके हैं। तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा सिंधु घाटी की सभ्यता कैसी है, तो बी आंसर होगा आद्य ऐतिहासिक युग। निम्नलिखित में से कौन सा सिंधु घाटी की सभ्यता पर प्रकाश डालता है? शिलालेख, तो शिलालेख तो मौर्यों के समय शुरू शुरुआत हुआ, पुरातात्विक संबंधी खुदाई, बर्तनों की मोहरों पर लिखावट, धार्मिक ग्रंथ। सबसे महत्वपूर्ण इसमें है पुरातात्विक खुदाई पर ही हम लोग इस सिंधु घाटी की सभ्यता की जानकारी के लिए निर्भर है। हड़प्पा निम्नलिखित में से किस सभ्यता से संबंध है? तो इसमें हमारा सही जवाब होगा बी, सिंधु घाटी की सभ्यता। तो हड़प्पा सभ्यता इसका सबसे सर्वोत्तम नाम है। सिंधु घाटी की सभ्यता पहले कहा जाता था सिंधु घाटी की सभ्यता या सिंधु सभ्यता, लेकिन वर्तमान में अब इसे हम हड़प्पा सभ्यता ही कहना उचित होगा, क्योंकि सबसे पहली खुदाई जो है वो हड़प्पा में ही हुई थी। निम्न में से कौन सा, तो दोस्तों यह यहीं तक ये वीडियो था। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लिया कर लीजिएगा, क्योंकि खंड शिक्षा अधिकारी के लिए जीएस के अन्य ट्रिकी वीडियो मैं आपके सामने ऐसे ही लाता रहूँगा। धन्यवाद दोस्तों।